So hello everyone, Skills Defence Institute पर आपका अगेंस्ट welcome है। बात करें JSSC Clerk वनरक्षी, JSSC Special Branch, इन तीनों विभागों की, तो इन तीनों विभागों में जो भर्ती ली जाती है जेएसएससी के द्वारा वह ट्वेल्थ बेस क्वालिफिकेशन के तौर पर ली जाती है। और ट्वेल्थ बेस क्वालिफिकेशन की बात करें इन तीनों विभागों में जो पेपर टू क्षेत्रीय भाषा खोरठा का सिलेबस है वह तीनों का सेम है। तो इसी के बतौर सिलेबस के रिगार्डिंग हम लोग पद भाग को देख रहे थे, जिसमें कि पहला चैप्टर हम लोगों ने कवर कर लिया है, एक पथिया डोंगल महुआ। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है सो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे है, अन्यथा आप प्लेलिस्ट सेक्शन पे भी विजिट कर सकते हैं। और बात करें आज का दूसरा चैप्टर, तो वह हम लोग का चैप्टर पढ़ना है डींडा़क डोंआनी। और ये जो पद भाग है जो कि हम लोग कविता सेक्शन कर रहे थे, जिसमें कि आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं डींडा़क डोंआनी। यह एक प्रकार का प्रबंध काव्य है। जैसा कि मैं आपके जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ, प्रबंध काव्य का दो प्रकार है, एक है महाकाव्य और एक है खंड काव्य। डींडा़क डोंआनी तो प्रबंध काव्य है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन प्रबंध काव्य में भी किस प्रकार का काव्य है, तो खंड काव्य है। किस प्रकार का काव्य है, खंड काव्य। और यहाँ से जो आप इसका परिचय देख पा रहे होंगे, चैप्टर से संबंधित परिचय या फिर कवि, इसका प्रकाशक, प्रकाशक वर्ष, यहीं से चार से पांच प्रश्न पूछ लिए जाते हैं फैक्ट बेस पर, और ज़्यादातर इस चैप्टर से यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। और बात करें इस बुक की, तो जनरली इस बुक में एक ही स्टोरी है, एक ही कविता है, सो आप इसे एक चैप्टर के तौर पर भी ले सकते हैं या फिर आप इसे बुक के तौर पर भी ले सकते हैं, because इसमें कविता जो है वह एक ही कविता है। तो चलिए हम लोग इसे देखने का प्रयास करते हैं। सबसे पहले बात करें डींडा़क डोंआनी की, तो यह एक प्रकार का प्रबंध काव्य है। यहाँ से पहला प्रश्न पूछा जाता है, और प्रबंध काव्य में भी किस प्रकार का काव्य, खंड काव्य। यहाँ से दो प्रश्न आपके बन गए। पूछा जाता है अगला प्रश्न में कवि, तो डींडा़क डोंआनी के जो कवि हैं वह हैं बंसीलाल बंसी। इनका डेट ऑफ बर्थ भी प्रीवियस ईयर जो JSSC Clerk एग्जाम 2018 में हुआ था उसमें पूछा गया था। तो बात करें बंसीलाल बंसी के जन्म की, तो इनका डेट ऑफ बर्थ है ग्यारह मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी। कब यह जन्मे थे? ग्यारह मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को। जन्म स्थान की बात करें चौफान बोकारो, स्टील सिटी बोकारो। और इस बुक के प्रकाशक है खोरठा साहित्य संस्कृति परिषद बोकारो द्वारा इस बुक को प्रकाशित किया गया है। प्रकाशक वर्ष आप देख पा रहे होंगे उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में इस बुक को प्रकाशित किया गया था। चलिए एक बार पुनः रिकॉल कर लेते हैं। सबसे पहले आप अपने आँख को बंद कीजिए और मेरे साथ एक बार रिकॉल कीजिए। डींडा़क डोंआनी किस प्रकार का प्रबंध काव्य है? खंड काव्य प्रकार का प्रबंध काव्य है। प्रबंध काव्य तो है, बट प्रबंध काव्य में भी किस प्रकार का काव्य? खंड काव्य। इसके कवि हैं बंसीलाल बंसी, जिनका जन्म ग्यारह मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में चौफांद बोकारो स्टील सिटी बोकारो में हुआ था। प्रकाशक की बात करें इस किताब की, खोरठा साहित्य संस्कृति परिषद बोकारो के द्वारा इस बुक को प्रकाशित किया गया। ईस्वी की बात करें तो उन्नीस सौ ईस्वी में। तो चलिए अब हम लोग इसके जो कविता है, इस कविता को संक्षिप्त में इसे परिचय देखने का प्रयास करेंगे, बिकॉज जो कविता सेक्शन से यहाँ से प्रश्न बहुत ही कम ही चांस होते हैं पूछने के लिए। डायरेक्टली फैक्ट बेस पर प्रश्न पूछे जाते हैं, किस प्रकार का काव्य है, कवि कौन है, प्रकाशक, प्रकाशक वर्ष। और इसके अंत में हम लोग इसके प्रीवियस ईयर प्रश्नों को भी लिया, जिससे कि आप इस चीज़ को एनालिसिस कर सकते हैं कि वाकई में इस चैप्टर से किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं और प्रीवियस ईयर में किस प्रकार के पूछे गए हैं, जिससे हम लोग अपकमिंग एग्जाम जो प्रिपेयर कर रहे हैं JSSC clerk special branch वनरक्षी, ताकि इन प्रश्नों में जो एग्जाम में प्रश्न पूछे जाए हम अधिक से अधिक मैक्सिमम स्कोर कर सकें, अधिक से अधिक प्रश्नों को हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ टैकल करके। जैसा कि हम लोगों ने आपके साथ डिस्कस अभी किया जस्ट ही कि प्रबंध काव्य, प्रबंध काव्य के दो रूप होते हैं, कौन को, महाकाव्य और खंड काव्य। इस प्रकार डींडा़क डोंआनी एक खंड काव्य है। प्रबंध काव्य तो है, बट प्रबंध काव्य में भी किस प्रकार का काव्य, खंड काव्य। यहाँ से दो प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। यह काव्य बोकारो स्टील कारखाना की स्थापना और उसके लिए हुए विस्थापन की पृष्ठभूमि पर लिखा गया है। काव्य का मूल कथ्य विस्थापितों का अपने हक अधिकार के लिए संघर्ष और स्त्री विरोधी सामाजिक रीति परंपराओं के खिलाफ आंदोलन है। कविता आपका यहाँ से स्टार्ट है। वह विषय वस्तु है कि यह कविता किस पर बेस्ड है। कविता यहाँ से प्रारंभ है। इस काव्य में महुआ और कर्मा नामक मजदूर के नेतृत्व में बोकारो कारखाना की स्थापना के दौरान विस्थापितों और निर्माण कार्य में लगे मजदूरों पर हो रहे अन्याय अत्याचार के खिलाफ संघर्ष की कहानी है। तो यह किस प्रकार की कहानी कविता है, जो बोकारो स्टील सिटी कारखाना में मजदूर काम कर रहे हैं उनके ऊपर जो अत्याचार अन्याय किया जाता है उस पर यह बेस्ट कहानी है, कविता है। साथ ही सामाजिक बुराइयों के विरुद्ध आंदोलन का भी वर्णन इस कविता में देखने को हम लोगों को मिलेगा। कहानी की बात करें तो जो महुआ है, महुआ बेटी है, किसकी बेटी है, जगन नामक एक व्यक्ति पुरुष है, इसकी बेटी है महुआ, इसी की बेटी का नाम है महुआ। तो महुआ इस कविता की मुख्य अभिनेत्री है। और कर्मा बात करें, कर्मा इस कविता के मुख्य अभिनेता हैं। बात करें जगन, जगन एक स्वतंत्रता सेनानी और शहीद है। जगन जो एक व्यक्ति थे वह स्वतंत्र हो चुके हैं और वह एक प्रकार के सेनानी थे, अब वह शहीद हो चुके हैं और उसकी बेटी का ही नाम है महुआ। पिता की असमय मौत के बाद परिवार जिम्मेदारी निभाने के लिए महुआ को रेजा का काम करना पड़ता है। बात करें हम लोग महुआ की, तो जब महुआ के पिताजी शहीद हो गए किसी लड़ाई के दौरान, तो अब सारा परिवार का जो बोझ है वह महुआ पर आ गया है। इस प्रकार वह जिम्मेदारी को अपने ऊपर लेते हुए अब वह रेजा का काम करती है। बोकारो स्टील सिटी प्लांट के लिए खेती बाड़ी गंवा चुके हजारों विस्थापित महिला पुरुष जीविकोपार्जन के लिए इस कारखाने के निर्माण कार्य में मजदूरी कर रहे हैं। इन्हीं में से महुआ भी थी।
जो यहाँ के अगल बगल के जो लोग थे वह जो बोकारो स्टील सिटी कारखाना का जब निर्माण हो रहा था, इसमें अपने खेती बाड़ी को गंवा चुके थे और अब वह वहीं उसी कारखाना में मजदूरी के काम अभी किया करते थे। उस मजदूरों में से महुआ भी एक, उन्हीं में से एक थी। कौन? महुआ भी वहाँ पे मजदूरी की काम किया करती थी। महुआ एक तेज तरार युवती थी। महुआ किस प्रकार की युवती थी? तो इसका विशेष बात करें, इनका विशेष गुण था कि यह तेज तरार थी। वह काफ़ी संवेदनशील और स्वाभिमानी थी। किसी भी तरह का शोषण अन्याय उसे बर्दाश्त नहीं। किसी भी तरह का छोटा मोटा उसके साथ यदि अन्याय किया जाता था, शोषण किया जाता था, तो वह जरा सा भी इस अन्याय को सहन नहीं करती थी, बर्दाश्त नहीं करती थी। मजदूरों के खिलाफ दौरान ठेकेदार द्वारा अन्याय और आर्थिक शोषण के खिलाफ मुखर होके आगे आती थी। जो भी उनके साथ साथ जो मजदूरी का काम किया करते थे, उनके ऊपर यदि जरा सा भी कुछ शोषण अन्याय होता था तो वह जरा सा बर्दाश्त नहीं करती थी और इसका भरपूर विरोध प्रदर्शन करती थी। कौन? महुआ। मजदूर साथियों को संगठित करती थी, लोगों का साथ मिलता था। जिस प्रकार वह मजदूरों की सहायता करती थी, उसी प्रकार लोग उनकी मदद भी करते थे, लोग उनका साथ भी देते थे। कर्मा नामक जो कर्मा इस कविता के प्रमुख नायक की यदि हम लोग बात करें तो वह था कर्मा। कर्मा नामक युवक महुआ का खास सहयोगी था। कर्मा जो महुआ है उसका खास सहयोगी था। महुआ उसे अपना मुँह भोला भाई बना लेती है और दोनों इस प्रकार भाई और बहन के संबंध में बन जाते हैं। बात करें महुआ और कर्मा की, तो महुआ और कर्मा के संगठन का विस्थापितों के हक में संघर्ष तेज होता। इस प्रकार जब दोनों मिल जाते आपस में तो इनका जो संगठन होता बनाया जाता मजदूरों के द्वारा, तो वह बहुत ही कार्यशाली प्रभाव करता। वहाँ के जो बोकारो स्टील सिटी प्लांट का जो मैनेजर होता है, वहाँ का जो प्रमुख होता है, उनके द्वारा जो शोषण किया जाता है मजदूरों के द्वारा, तो ये दोनों वहाँ के मजदूरों को अपने साथ मिलाती है और विरोध करने का प्रदर्शन करती है। इस प्रकार वहाँ के मजदूरों का भी इनका साथ मिलता है कि किस प्रकार हम लोगों के लिए यह काम कर रही है, तो इसीलिए हम लोगों को भी इन दोनों का, महुआ और कर्मा का भी साथ देना चाहिए। इस कर्म में कई सफलताएं मिलती है, इस कर्म में इनको कई सफलताएं भी मिलती है, लेकिन महुआ कारखाना प्रबंधन और ठेकेदार के आंखों का कांटा बन जाती है। इस प्रकार जब विरोध प्रदर्शन करती है मजदूरों को अपने साथ मिला करके, तो इस प्रकार जो कारखाना के प्रबंधक, जो वहाँ के मुख्य ठेकेदार होते हैं, उनका आंखों का कांटा बन जाती है। वे इस कांटा को रास्ते से निकालने के लिए मौके की तलाश में रहते हैं। कर्मा अपने गांव की एक विधवा युवती, कर्मा की यदि हम लोग बात करें तो यह विधवा युवती जिसका नाम है सुगिया, गांव की ही एक विधवा यानी कि जिसे खोरठा में कहते हैं रांडी जनी, विधवा युवती से यह विवाह करता है। और यह किस प्रकार, क्या इसके साथ विपरीत परिस्थिति आ जाती है कि इसको विधवा युवती सुगिया के साथ शादी करने का इसे जरूरत पड़ सकता है। तो यहाँ आप यदि आगे हम लोग पढ़ेंगे तो सुगिया, सुगिया तथाकथित ऊंची जाति की और जमींदार खानदान की बाल विधवा है। विधवा जीवन से निराश हो चुकी सुगिया आत्महत्या करने के लिए दामोदर नदी में कूद जाती है। कौन से नदी में कूद जाती है? दामोदर नदी में। संयोग से कर्मा उसको देख लेता है। जब वह आत्महत्या करने के लिए दामोदर नदी में छलांग मारती है या फिर पुल से ऊपर से नीचे कूद देती है तो संयोग से उस समय कर्मा अगल बगल से ही गुजर रहा है तो उसको देख लेता है और उसे डूबने से बचा लेता है। कर्मा सुगिया को जीवन का नया पाठ पढ़ाता है। सुगिया की चुनौती पर अविवाहित कर्मा उसे अपना जीवन साथी बना लेता है। कर्मा के इस साहसिक और क्रांतिकारी कदम में महुआ और उसके संगठन का भरपूर साथ मिलता है। इस प्रकार का जब युवती की परेशानी को देख करके इस प्रकार कर्मा के द्वारा कदम उठाया जाता है तो महुआ के साथ साथ जो वहाँ पे काम कर रहे होते हैं मजदूर, उनका भी भरपूर उनका साथ मिलता है कर्मा को। महुआ अब सामाजिक बुराइयों के खिलाफ भी मुखर हो चुकी है, जिससे महुआ के दुश्मनों की संख्या बढ़ जाती है। अंततः कारखाने के ठेकेदार और सुगिया के जमींदार, जो सुगिया के जमींदार ससुराल वाले होते हैं और वह ठेकेदार, ये दोनों आपस में मिल करके दोनों मिलकर महुआ की हत्या करवा देते हैं। किनके द्वारा महुआ की हत्या किया जाता है? ठेकेदार और जो स्टील सिटी प्लांट है, बोकारो स्टील सिटी प्लांट, उसके ठेकेदार और सुगिया के जो जमींदार ससुराल वाले होते हैं, इन दोनों के द्वारा मिल करके महुआ की हत्या करवा दी जाती है। उसी दिन कर्मा की पत्नी जो सुगिया होती है, जो कर्मा विवाहित रहते हैं किसके साथ, सुगिया जो विधवा महिला रहती है उसके साथ जो वह शादी रचाए रहती है, जिस दिन महुआ को उनके द्वारा हत्या कर दी जाती है उसी दिन सुगिया की कोख से एक कन्या जन्म लेती है। उस कन्या का नाम संगठन के सभी सदस्यों, सभी साथियों की राय से महुआ रखा जाता है। इसके बाद लोग महुआ की चिता की आग के सामने संगठन के संघर्ष को जारी रखने की कसम खाते हैं। काव्य की कहानी यहीं समाप्त होती है। काव्य की कहानी यहीं पे समाप्त होती है। इस प्रकार बात करें काव्य का मूल कथ्य क्या है, तो काव्य का मूल कथ्य यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है कि डींडा़क डोंआनी काव्य का मूल कथ्य क्या है? विस्थापन की त्रासदी और नारी चेतन। काव्य के शीर्षक का अर्थ है डिंडा। डिंडा का अर्थ होता है जन्म स्थान और आस पास का परिवेश। डिंडा का बात करें शाब्दिक अर्थ, तो डिंडा का शाब्दिक अर्थ होता है जन्म स्थान और आसपास का परिवेश। वहीं बात करें डाउनी का मतलब, तो डाउनी का शाब्दिक अर्थ होता है पीड़ा, जोर से रोना, दुख तकलीफ होना। इन्हीं दो ठेठ खोरठा शब्दों के मेल से बना है यह शीर्षक। डींडा, डिंडा संज्ञा शब्द में का संबंध कारक चिन्ह लगा है। का कारक चिन्ह, कौन सा कारक चिन्ह लगा है डिंडा में? का कारक चिन्ह। वहीं पे बात करें डोयानी शब्द की, तो डोया एक क्रिया में नी प्रत्यय जोड़ने से बना है। इसका भावार्थ है लेखक की जन्मभूमि की संतानों की दुर्दशा का बखान।
काव्य में कुल सर्गों की यदि हम लोग बात करें तो काव्य में कुल सर्गों की संख्या है छः सर्ग, जिसमें कि पहला सर्ग है डिंडा, सपुन, हुलु अस्तूल, डहर, पोहा, खांदरा। इस प्रकार इस काव्य में कुल छह सर्ग है। काव्य के भूमिका के लेखक की बात करें तो काव्य के भूमिका के लेखक हैं ए के झा। कथा वस्तु के सारांश के लेखक हैं दिनेश कुमार दिनमणि। तो इस प्रकार हम लोगों ने इस काव्य को, इसके संक्षिप्त वर्णन परिचय को हम लोग इस प्रकार से डिस्कस किया। तो चलिए अब हम लोग उन प्रीवियस ईयर प्रश्नों को देख लेते हैं, देन फिर हम लोग यहाँ पे आएंगे और इससे बनने वाले MCQ वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो कि अपकमिंग एग्जाम की पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण हो जाते हैं, इन प्रश्नों को देखने का प्रयास करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग प्रीवियस ईयर को देखेंगे। आने वाले जो भी अभी हम लोग नौ दस प्रश्न डिस्कस करने वाले, ये सारे प्रश्न JSSC Clerk जो कि एग्जाम चार फरवरी दो हज़ार अठारह में कंडक्ट करवाया गया था, उन सारे प्रश्नों को हम लोग इस सेशन के माध्यम से डिस्कस करने वाले। पहला प्रश्न देख पा रहे होंगे, डींडा़क डोंआनी कौन काव्य है? तो डींडा़क डोंआनी काव्य की यदि हम लोग बात करें यह किस प्रकार का काव्य है, डींडा़क डोंआनी तो एक प्रबंध काव्य है, बट प्रबंध काव्य के भी अंदर में कौन सा काव्य है? प्रबंध काव्य के दो प्रकार होते हैं, कौन कौन? एक होता है महाकाव्य और एक खंड काव्य। तो इस प्रकार डींडा़क डोंआनी खंड काव्य है। नेक्स्ट प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी काव्य कई गो सर्ग है? तो डींडा़क डोंआनी काव्य में कई गो सर्ग है, अभी हम लोगों ने डिस्कस किया छः गो सर्ग है। अगला प्रश्न है, डिंडा माने हवे है, डिंडा माने काची होता है? तो डिंडा का शाब्दिक अर्थ होता है घर बाड़ी, आसपास का वातावरण। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी काव्य के लिखवैया हत। डींडा़क डोंआनी जो कविता है इसके कवि कौन है या किसके द्वारा रचना की गई है? इसके कवि की यदि बात करें तो वह है बंसीलाल बंसी। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी के प्रकाशक बछर, इसे किस वर्ष प्रकाशित किया गया था? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। अगला प्रश्न है, बंसीलाल बंसी जी के जन्म भेल रहे। बंसीलाल बंसी जो कि डींडा़क डोंआनी कविता के कवि हैं, इनका जन्म कब हुआ था? ग्यारह मार्च उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी किताब के प्रकाशक है, इसे किसके द्वारा प्रकाशित किया गया? तो इसका प्रकाशक की बात करें तो इसके प्रकाशक है बोकारो खोरठा कमेटी, बोकारो के द्वारा इस कविता पुस्तक डींडा़क डोंआनी को प्रकाशित किया गया। कब? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। अब हम लोग उन प्रश्नों को देखने वाले हैं जो कि JSSC Special Branch exam की बात करें दो हज़ार उन्नीस में, जो जिसे अभी हाल ही में कैंसिल रद्द करवा दिया गया है कुछ ही मंथली पहले, तो उन प्रश्नों को हम लोग इस सेशन की अब हम लोग उन प्रश्नों को देखने वाले हैं जो कि JSSC Special Branch दो हज़ार उन्नीस के एग्जाम में पूछा गया था, जिसे कुछ ही महीने पहले इस वैकेंसी को कैंसिल रद्द करवा दिया गया है। पहला प्रश्न पूछा गया था, डींडा़क डोंआनी कैसन रचना लागे? तो डींडा़क डोंआनी कैसन रचना लागे, कैसन काव्य लागे? प्रबंध काव्य। प्रबंध काव्य में भी खंड काव्य। अगला प्रश्न था, डींडा़क डोंआनी कवि के नाम बतावा। डींडा़क डोंआनी जो पुस्तक है, कविता पुस्तक, इसको किसके द्वारा लिखा गया है? बंसीलाल बंसी के द्वारा। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी खंड काव्य कितना सर्ग में लिखल गए? तो ई कविता में छः गो सर्ग है। अगला प्रश्न था, डींडा़क डोंआनी काव्य कर सर्ग है।
सर्ग कितने प्रकार के थे? छह गो सर्ग, जिसमें कि यदि हम लोग बात करें यहाँ पे आप ऑप्शन देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मांझो, अग्नु, विनोद कर्मी की डिंडा, सपुन, डहर की ऑप्शन नंबर डी नन। तो इसमें यदि हम लोग बात करें ऑप्शन नंबर ए की, डिंडा, सपुन और डहर इसके प्रमुख सर्ग हैं। तो अब हम लोग उन प्रश्नों को देखने वाले हैं जो कि डींडा़क डोंआनी काव्य से बनाए गए हैं, जो कि आने वाले अपकमिंग एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद ही महत्वपूर्ण बन जाते हैं। प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी कैसन रचना लागे? तो डींडा़क डोंआनी प्रबंध काव्य है। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी खंड काव्य के कवि के नाम बतावा। तो डींडा़क डोंआनी। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी खंड काव्य के कवि के नाम बतावा। तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी बंसीलाल बंसी। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी कैसन काव्य लागे? डींडा़क डोंआनी जैसा कि यह एक प्रकार का प्रबंध काव्य है। प्रबंध काव्य के दो प्रकार हैं, एक है महाकाव्य और एक है खंड काव्य। इस प्रकार इन दोनों काव्य में किस प्रकार का काव्य है डींडा़क डोंआनी? तो यह एक प्रकार का खंड काव्य है। डींडा़क डोंआनी के प्रकाशन वर्ष की बात करें तो इसे उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में प्रकाशित किया गया है। डींडा़क डोंआनी के नायिका के नाम की लागे? तो डींडा़क डोंआनी जे नायिका है एक कविता में नायिका का नाम लागे महुआ। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी काव्य के महुआ ककर से बियाह करल रहे? तो महुआ ककर साथे बियाह करले रहे? ककरो से नाय। सुगिया डींडा़क डोंआनी में पहले के हली? तो सुगिया के यदि हम इन बात करो ये तो सुगिया रांडी जुआन जनी, रांडी मनी विधवा जनी रहे। सुगिया के दोसर बियाह ककर से भेल रहे? सुगिया के जे दूसरा का पति हले, मर्द हले, वो कौन रहे? तो ऊ कर नाम हले कर्मा। अगला प्रश्न है, कर्मा केकर से बियाह करल हलक? तो कर्मा सुगिया जे एगो रांडी जनी हले गाँव के विधवा औरत, ओकरे से शादी कर ले रहे। अगला प्रश्न है, डींडा़क डोंआनी शीर्षक के अर्थ की होवे है? डींडा़क डोंआनी शीर्षक के यदि हम इन अर्थ के बात करो ये तो डींडाक माने होवो है जन्म स्थान, आसपास के स्थान, और डोनी के माने होवो है दुख, दर्द, पीड़ा। अगला प्रश्न है, महुआ ककरा अपन भाई मानल हलै? तो महुआ अपन मोह भाईला भाई ककरा मान रहे? कर्मा के। अगला प्रश्न है, महुआ ककर खिलाफ आंदोलन के अगुवाई करल हलै? महुआ के यदि बात करो ये तो ई ठेकेदार और जमींदार शोषण अत्याचार खिलाफे आंदोलन करले रहे। महुआ के कौन हत्या करो है? तो महुआ ककर द्वारा हत्या करल जाए है? महुआ के एकर हत्या कर दियल जाए है जमींदार और ठेकेदार गुंडा के द्वारा। अगला प्रश्न है, कर्मा और सुगिया के नावत जन्मल बेटी के की नाम राखल जाए है? तो ओकर नाम राखल जाए है महुआ। काहे कि जे दिन ओकर बेटी छुआ भेल रहे वही दिन महुआ के हत्या कर दियल जाए है ठेकेदार और जमींदार के द्वारा। अगला प्रश्न है, कौन दिन सुगिया अपन बेटी के जन्म दे है? देखिए यहाँ पे प्रश्न भी पूछ लिया गया है, जोन दिन महुआ के हत्या भेल हले।
अगला प्रश्न है डींडा़क डोंआनी काव्य कितना सर्ग में लिखल गेल है? तो डींडा़क डोंआनी में टोटल छः गो सर्ग है। अगला प्रश्न है डींडा़क डोंआनी के मुख्य कथ्य की लागे? तो इस प्रश्न का सही आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर ए विस्थापनिक दर्द और नारी चेतना। अगला प्रश्न है डींडा़क डोंआनी के प्रकाशक कहाँ से भेल रहे? तो एकर प्रकाशक खोरठा साहित्य संस्कृति परिषद बोकारो से भेल रहे। अगला प्रश्न है रतले भरल जे माटी टौआत तकर बेटा बेटी भोर ठोनगी माडो ना जुटै देख हिया गोड़ा फाटै, ई पंगतवन कौन किताब से आयल है? तो इस प्रश्न के सही आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर ई डींडा़क डोंआनी। अगला प्रश्न है डींडा़क डोंआनी काव्य के पहला और आखिरी सर्ग के नाम लागे। तो काव्य जे डींडा़क डोंआनी है ई काव्य के टोटल सर्ग के यदि बात करी तो टोटल सर्ग है छः, जेकर में प्रारंभ यानी कि शुरू के सर्ग और आखिरी के सर्ग के नाम है डिंडा और कांधर। डिंडा शब्द एक अर्थ बतावा। तो डिंडा का शाब्दिक अर्थ हुए घार और घारक सटल ठाव, जन्म स्थान। डोइनी शब्द एक मान की हुआ है? डोइनी माने एकर शाब्दिक अर्थ हुआ है करुणा, कांदना, पीड़ा, दुख, दर्द। अगला प्रश्न है बंसीलाल बंसी जी लिखल आर कौन किताब खोरठा भाषा ऊपर है? तो इस प्रश्न के सही आंसर हो जाए ऑप्शन नंबर सी खोरठा दर्पण। अगला प्रश्न है डींडा़क डोंआनी के लेतारे एकर में सही कहन की लागे? तो एकर में यदि हम सही कहन के बात करो ये सही कथन कौन टा लागे? तो जी ऑप्शन नंबर ए में दियल गए महुआ नामक नारी अन्याय और अत्याचार के खिलाफ उलगुलान करो है, उलगुलान यानी कि विद्रोह करो है, ये सही कथन है। अगला में यदि बात करो ये प्रश्न के डींडा़क डोंआनी के लेतारे एकर में कौन कहनटा सही ना लगे, कौन कथन असत्य है, गलत है। एकर में जे डी है एकर रचना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में भेल रहे, तो ना एकर रचना कहिया भेल रहे? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में। एक पथिया डोंगल महुआ के रचना कहिया भेल रहे? उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में। और एकरे दूसरा का प्रकाशन ककर एक पथिया डोंगल महुआ के दूसरा का प्रकाशन जस्ट एकर से पंद्रह साल बाद यानी कि दो हज़ार पाँच में प्रकाशन भेल रहे। अगला प्रश्न है प्रबंध काव्य कर कई गो भेद है? प्रबंध काव्य कर यदि भेद के बात करी तो एकर दो गो भेद है। कौन कौन एकर भेद लागे? तो महाकाव्य और एकर खंड काव्य। ई प्रकार से प्रबंध काव्य के दो गो भेद है, कौन कौन? महाकाव्य और खंड काव्य।